हेलो दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने उत्तराखंड का पार्ट वन पढ़ा और आज का जो वीडियो है वो है पार्ट टू पर। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel best notes tutorial में। मैं मनवर सिंह लाया हूँ 20 महत्वपूर्ण MCQs जो काफ़ी एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है उत्तराखंड का संक्षिप्त अवलोकन पार्ट टू। पार्ट वन का वीडियो चैनल पर पहल, पहले ही अपलोड हो चुका है, तो चलिए शुरू करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, निम्न में से राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी राष्ट्रपति, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है। राज्यपाल की नियुक्ति देश के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। राज्यपाल की नियुक्ति राज्यों में होती है तथा केंद्र प्रशासित प्रदेशों में उपराज्यपाल की नियुक्ति होती है। राज्यपाल केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है। राज्य का वर्तमान राज्यपाल हैं श्री गुरमीत सिंह जी और भारत का राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य में कस्तूरी मृग के संरक्षण एवं संवर्धन के लिए सर्वप्रथम प्रयास किया गया था। ऑप्शन ए सन उन्नीस सौ इकहत्तर अल्मोड़ा में, ऑप्शन बी सन 1908 चमोली में, ऑप्शन सी सन उन्नीस सौ बहत्तर चमोली में, ऑप्शन डी सन उन्नीस सौ छिहत्तर चंपावत में। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सन उन्नीस सौ बहत्तर चमोली में। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में कस्तूरी मृग विशेष रूप से पाया जाता है। ऑप्शन ए फूलों की घाटी, ऑप्शन बी उत्तरकाशी व केदारनाथ, ऑप्शन सी पिथौरागढ़। तो आपका सही ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। पिथौरागढ़ में भी, उत्तरकाशी व केदारनाथ में भी और फूलों की घाटी में भी। अगला क्वेश्चन है, सन 2011 में राज्य खेल घोषित किया गया था। Option A hockey, option B football, option C cricket, option D उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी फुटबॉल।
दुनिया के सबसे लोकप्रिय खेलों में से एक खेल फुटबॉल भी है। यह एक सामूहिक खेल है और इसे ग्यारह खिलाड़ियों ग्यारह खिलाड़ियों के द्वारा दो दलों के बीच खेला जाता है। फुटबॉल को सामान्यतः एक आयताकार घास या कृत्रिम घास के मैदान पर खेला जाता है, जिसके दोनों छोरों पर एक एक गोल होता है। खिलाड़ियों द्वारा विरोधी दल के गोल में चालाकी से गेंद को डालना ही इस खेल का उद्देश्य है। फुटबॉल का उपनाम पादकंदुक भी है। यह सबसे पहले इंग्लैंड में 19वीं सदी के मध्य में खेला गया था। 19वीं सदी पादकंतुक। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। राज्य का राजकीय वृक्ष क्या है? ऑप्शन ए बुरांस, ऑप्शन बी ब्रह्मकमल, ऑप्शन सी बांज, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए बुरांस। उत्तराखंड राज्य का राज्य वृक्ष बुरांस है और यह नेपाल का राष्ट्रीय फूल भी है। बुरांस हिमालयी क्षेत्रों में 1500 से 3600 मीटर की मध्यम ऊंचाई पर पाया जाने वाला एक सदाबहार वृक्ष है। बुरांस के पेड़ों पर मार्च और अप्रैल माह में लाल सुर्ख रंग के फूल खिलते हैं। बुरांस के फूलों का इस्तेमाल दवाइयों में भी किया जाता है। इससे बना शरबत हृदय रोगियों के लिए बेहद लाभकारी माना जाता है। बुरांस के फूलों की चटनी भी बनाई जाती है। इसकी लकड़ी का उपयोग कृषि यंत्रों के लिए भी किया जाता है। बुरांस की चटनी ग्रामीण क्षेत्रों में काफ़ी पसंद की जाती है। बुरांस के जो पत्ते वो फूल रहते हैं उनकी चटनी भी बनती है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक विकास खंडों वाला जिला कौन सा है? Option A Rudraprayag, option B Bageshwar, option C Pauri, option D Pithoragarh. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी पौड़ी। पौड़ी में पंद्रह ब्लॉक हैं। तो नंबर वन पे है पौड़ी, दो कोट, तीन कलजी खाल, चार खिरसू, पाँच पाबो, छः थलीसैंण, सात बीरोखाल, आठ नैनी डांडा, नौ एकेश्वर, दस पोखड़ा, ग्यारह रिखणी खाल, बारह जहरी खाल, तेरह द्वारी खाल, चौदह दुगड्डा और पंद्रह यमकेश्वर। तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में से वर्तमान में लोकसभा सदस्य हरिद्वार से कौन है? Option A Ajay Tamta, option B Ajay Bhatt, option C Tirath Singh Rawat, option D Ramesh Pokhriyal Nishank. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी रमेश पोखरियाल निशंक। हरिद्वार लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है। श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी यहाँ के वर्तमान सांसद हैं, जो भारतीय जनता पार्टी से आते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य में सबसे कम विधानसभा सीटें किस जिले में हैं? Option A Bageshwar, option B Rudraprayag, option C Champawat, option D उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, चंपावत, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर। यहाँ कितने विधानसभा सीटें हैं? दो दो। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला राज्य कौन सा है? Option A Haridwar, option B Champawat, option C Rudraprayag, option D Bageshwar. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए हरिद्वार। यहाँ ग्यारह सीटें हैं विधानसभा से। तो अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों हेतु एक एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था है? ऑप्शन ए 250, ऑप्शन बी अनुच्छेद 371, ऑप्शन सी अनुच्छेद 214, ऑप्शन डी अनुच्छेद 370। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अनुच्छेद 214। संविधान के अनुच्छेद 214 में उच्च न्यायालयों का प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक एक ही उच्च न्यायालय गठित कर सकते हैं, एक एक। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वर्तमान में राज्यसभा सदस्य है? Option A Naresh Bansal, option B Pradeep Tamta, option C Anil Baluni, option D इनमें से कोई नहीं। टमटा नहीं है, टमटा है। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अनिल बलूनी। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक जिलों वाला मंडल कौन सा है? ऑप्शन ए कुमाऊं मंडल, ऑप्शन बी गढ़वाल मंडल। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी गढ़वाल मंडल। यहाँ कितने जिले हैं? सात जिले, यानी कि सेवन डिस्ट्रिक्ट। उनमें से हैं एक देहरादून, हरिद्वार, चमोली, उत्तरकाशी, पौड़ी गढ़वाल, टिहरी गढ़वाल और रुद्रप्रयाग। यह सब गढ़वाल मंडल के तहत आते हैं।
और जो बाकी के छः ज़िले हैं वो हैं नैनीताल, अल्मोड़ा, उधम सिंह नगर, पिथौरागढ़, चंपावत और बागेश्वर। यह सब कुमाऊं मंडल के तहत आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में उप तहसीलों की संख्या है। ऑप्शन ए 110, ऑप्शन बी 109, ऑप्शन सी 117, ऑप्शन डी 103। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 110। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम तहसीलों वाला जिला कौन सा है? Option A Haridwar, option B Rudraprayag, option C Pithoragarh, option D A और बी दोनों। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी ए और बी दोनों, हरिद्वार भी और रुद्रप्रयाग में भी। हरिद्वार में चार तहसीलें हैं, चार ब्लॉक, और रुद्रप्रयाग में भी चार ब्लॉक हैं तहसील। तो अगला क्वेश्चन है, अंग्रेज़ों के समय गढ़वाल क्षेत्र में कुल पट्टियाँ कितनी थी? ऑप्शन ए ग्यारह, ऑप्शन बी छियासी, ऑप्शन सी नब्बे, ऑप्शन डी अठहत्तर। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी छियासी। उस समय अंग्रेज़ अंग्रेज़ों के समय गढ़वाल क्षेत्र में छियासी पट्टियाँ थी और जो परगने होती थी वो ग्यारह थी। तो अगला क्वेश्चन है, अंग्रेज़ों के समय कुमाऊं क्षेत्र में कुल पट्टियाँ थी। ऑप्शन ए उन्नीस, ऑप्शन बी एक सौ पच्चीस, ऑप्शन सी एक सौ बीस, ऑप्शन डी एक सौ अट्ठारह। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी एक सौ पच्चीस। अंग्रेज़ों के समय कुमाऊं क्षेत्र में कुल पट्टियाँ एक सौ पच्चीस थी और जो परगने होते हैं यानी कि परगना, तो वो थी उन्नीस। तो अगला क्वेश्चन है, सांख्यिकी डायरी 2018-19 के अनुसार विकास खंडों की संख्या है। ऑप्शन ए पचानवे, ऑप्शन बी एक सौ दस, ऑप्शन सी छिहत्तर, ऑप्शन डी साठ। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए पचानवे, जिसमें छिहत्तर पर्वतीय हैं और उन्नीस मैदानी।
अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में कुल पुलिस चौकियां हैं। ऑप्शन ए 670, ऑप्शन बी 308, ऑप्शन सी 313, ऑप्शन डी 236। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 236। अगला क्वेश्चन है, राज्य में रेवेन्यू पुलिस के तहत पटवारी चौकियां हैं। ऑप्शन ए 1225, ऑप्शन बी 225, ऑप्शन सी 518, ऑप्शन डी 931। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 1225। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य का प्रथम साइबर थाना कहाँ है? Option A Pauri, option B Haridwar, option C Dehradun, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो आंसर होगा वो है देहरादून। तो दोस्तों, हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में नए दिन के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.